नया साल है और नई राष्ट्रे संसादन प्रतियोगिता भारत भर से हमने चुने दस शिक्षक जिनकी रचनात्मक्ता और प्रती बद्धता से हम बहुत प्रभावित हुए सुर्गुजा 36 गड़ की सरकारी विद्याले की शिक्षिका प्रमिला कुश्वाहा ने अपनाया पॉकिट चार्ट जो की आप देचर आप के टीचर टूल किट में देख सकते हैं और उसे अपनी कक्षा में अपना सकते हैं इस टूल का उद्धेश्य है बच्चों के शब्द कोश को बढ़ाना, स्थानियमान की समझ बढ़ाना, पढ़ने के कोशल को बढ़ाना ये सबी विश्यों के लिए खासकर भाषा और गणित के लिए प्रयोग किया जा सकता है ये कक्षा एक से पांच के लिए उप्योगी है पर प्रमिला कुश्वाहा जी का पॉकेट चार्ट तो बिल्कुल निराला है इन्होंने विभिन अवधारनाओं के लिए इसका उप्योग किया जैसे जानवरों की पहचान, जोड घटाव, शब बनाना, सही वाक्य बनाना, आकार पहचानना, पर्रयवाची शब, इत्यादी आईए इनी से जाने इनके टूल के बारे में नमस्कार कक्छा सिक्षण के तोरात किसी भी अधारना की समझ को पापी करना के लिए मैं अमनी खचा में इस पॉक्ट बोर का नेमे तु प्रयोग करती हूं इस पॉकेट बोर कि प्रयोग हम सभी कक्छाओं में अभी विज्चों के लेकर सकते हैं प्रारामिक रूप से कच्छा एक के लिए मैं इन वर्ण कार्ण का प्रयोग करती हूँ इसे दोग प्रकार से प्रयोग कर सकते हैं पहला अम कार्ण को लगा कर बच्चों से पुछते हैं कि यह कौन सा अंग है और वर्ण कार्ड या को भी लगा कर पुछते हैं कि कौन सा वर्ण है या फिर बच्चे को वर्ण भोल देने से बच्चे खुद से कार्ड यहां से चुन कर और वहां उसमें डालते हैं थोड़े उचे एस्तर स्थानिमान की समझ बनाने के लिए इस तर छे तीघी बंर का पूर्ण करते हैं हिंदी भाषा पे समयार्थी सब दोर परियावचे के लिए का पूरो क करते हैं इंग्लिश में अपोजेट वर्ड्स, कुछे इंग्लिश नाम, इन सब भी विश्यों के इन ही हम पॉकेट बोर्ड का इस्तमाल करते हैं. प्रमिला माम, क्या आप इसकी कक्षा में उपयोगिता दिखा सकती हैं? इदी, ये कितना है? च्छे हैं, और ये? एक ये किता हैं, इसमेरा ये मिल आए तो 20 इसमेरे कितनी ही करते हैं? नहीं बता सकती हैं च्छे क्या है? 6 कॉट शे ही इन ही और इसमें? इसमेरे रही हाही है पॉकेट चार्ट जैसे संसाधनों को अपनी कक्षा में अपनाने के लिए देखिए तो दोस्तों अगर आपको मिस प्रमिला कुश्वाह का आईडिया पसंद आया तो उनके लिए जरूर वोट करें आपका वोट उन्हें लोगप्रिय विजेता बना सकता है वोटिंग करने के लिए देखिए आप डाउनलोड करें कनेक्ट पर रिसोर्स कॉंटेस टाब पर टॉप टेन वोट नाउ पेज पर क्लिक करें और इस विडियो के नीचे दिये गए वोट बटन पर क्लिक करें आपके वोट के आधार पर हम चुनेंगे टॉप तीन विजेता